जय हिंद साथियों, एक बड़ी खबर और एक एक बेहद शर्मनाक खबर। हमारे भारतीय सेना के जवान के साथ इतना कुकृत्य, वो भी पंजाब पुलिस के द्वारा किया गया, वाकई बेहद शर्मनाक है। और एक बात और बताऊंगा, यदि आप वाकई भारतीय सेना से प्यार करते हैं, इंडियन आर्मी से प्यार करते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखना किस तरीके से भारतीय सेना के जवान के साथ पंजाब पुलिस ने, चंडीगढ़ पुलिस ने कितनी शर्मनाक हरकत की है और दबंग सीओ ने उनका सपोर्ट किया है और जवान का सपोर्ट करते हुए पुलिस के आला अधिकारियों को लताड़ लगाई है, जमकर के फटकार लगाई है। और ऐसे सीओ को मैं धन्यवाद दूंगा, कोटि कोटि नमन करूंगा। और अब मामला हाई कोर्ट के अंदर है, हालांकि पूरी खबर मैं आपको बताऊंगा। पहले ये देखिए, मेरे कपड़े उतारे गए, मतलब एक जवान ने सीधा सीधा आरोप लगाया कि पंजाब पुलिस द्वारा, चंडीगढ़ पुलिस द्वारा जो है मेरे कपड़े उतारे गए और मुझे मारा गया, मुझे उसको पूरा नंगा करा गया है और उसके साथ मार पिटाई की गई है। मतलब एक जब जवान के साथ, एक भारतीय सेना के जवान के साथ इस तरह का हरकत हो सकती है, तो सोचो आम आदमी के साथ पुलिस क्या रवैया या व्यवहार के बर्ताव करती होगी। आप अंदाजा लगा सकते हो कि जब एक जवान के साथ जो हमारे देश की रक्षा करते हैं, बॉर्डर पे खड़े होके हमारे देश की रक्षा करते हैं, उनके साथ इस तरह का हाल हो सकता है, तो आम आदमी के साथ ये खाकी वर्दी, ये पुलिस क्या करती होगी। कई बार तो ये खाकी वर्दी नहीं, मतलब बस अब क्या बोलूं मैं, मेरे पास शब्द नहीं, क्योंकि देखिए सेना के जवान का एक गंभीर आरोप है कि मुझे नंगा किया गया और मेरे साथ मार पिटाई की गई, और उसकी हालांकि सीसीटीवी फुटेज भी है, लेकिन सीसीटीवी फुटेज को सुरक्षित रखने के लिए कहा गया है ताकि वो चीज लीक आउट ना हो, क्योंकि हमारे भारतीय सेना की बात है, भारतीय सेना के जवान की बात है, उसके सम्मान की बात है, इसलिए वो चीज जो है मार्केट में या सोशल मीडिया पर वायरल नहीं होनी चाहिए। हालांकि पूरा मामला क्या है वो सोशल मीडिया पे जरूर आया है, वो मैं आपको पूरी बात बताऊंगा। देखिए इस खबर के अंदर मैं आपको दिखा, देखिए पूरा मामला मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगा हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा तमाम मेरे इस समय जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, यदि आपको भारतीय सेना से वाकई थोड़ा सा भी प्यार है और आपको अपनी भारतीय सेना से पे के ऊपर गर्व है, तो इस वीडियो को पूरा देखना और शेयर ज्यादा से ज्यादा करना साथ। देखिए बकायदा लिखा है, मेरे कपड़े उतारे गए, पगड़ी उछाली और मारा गया, सेना के जवान ने चंडीगढ़ पुलिस पर लगाए गंभीर आरोप। हाई कोर्ट ने मामले को 21 फरवरी के लिए लिस्ट किया है और 12 नवंबर 2023 को घटना हुई है। मतलब 12 नवंबर को 2023 में यह घटना घटी थी और 21 फरवरी के लिए लिस्ट किया गया। मतलब 21 फरवरी तक का हमें इंतजार रहेगा कि कोर्ट में किस तरह से इस चीज की सुनवाई होगी और क्या फैसला सुनाया जाएगा। पुलिस स्टेशन में सीसीटीवी फुटेज को सुरक्षित रखने का निर्देश भी दिया गया है, क्योंकि मैंने पहले बताया कि यह कोर्ट सेना से संबंधित मामला है, जवान की सम्मान का मामला है, तो इस तरह की चीजों को वायरल नहीं करना चाहिए। पूरा मामला मैं आपको दिखाऊंगा, देखिए यहां पर।
भारतीय सेना के एक जवान ने चंडीगढ़ पुलिस के अधिकारियों पर गंभीर आरोप लगाए हैं। सेना के जवान ने पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट में याचिका दायर कर आरोप लगाया कि नवंबर 2023 में चंडीगढ़ के एक पुलिस स्टेशन में कैमरे के सामने उसके कपड़े उतार दिए गए। वाकई बेहद शर्मनाक काम किया गया है कि भारतीय सेना के जवान के साथ इस तरह का हरकत की गई है, जो उसकी पिटाई की गई और पगड़ी भी उतार दी गई। देखिए, जनवरी 2023 में नाइम अमरिंदर सिंह के commanding officer ten corps signal regiment के कर्नल मृणाल मेहता ने चंडीगढ़ के डीजीपी को पत्र लिखकर कहा कि घटना ने उन्हें गुस्से से भर दिया। उन्होंने आवारा पुलिस अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। मतलब कितना, देखिए शब्द किस तरह का इस्तेमाल किया जो भारतीय सेना के जो अधिकारी उन्होंने साफ कहा है कि आवारा पुलिस कर्मियों के ऊपर जो है नकेल कसने की जरूरत है। मतलब आवारा पुलिस अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई, मतलब आवारा शब्द किया गया क्योंकि कई बार इस तरह की घटनाएं सामने आती हैं जिसमें हमारे भारतीय सेना के जवानों के साथ खाकी पुलिस या पुलिस के द्वारा जो है बदतमीजी की जाती है, मार पिटाई की जाती है। आगे देखिए, चंडीगढ़ पुलिस स्टेशन बुलाकर धमकी देने का आरोप लगाया है। देखिए, चंडीगढ़ पुलिस भटिंडा में तैनात नायक अरविंद्र अरविंद्र सिंह का अपनी पत्नी के साथ विवाद चल रहा है। वह चंडीगढ़ पुलिस में कांस्टेबल और उसी पुलिस स्टेशन में तैनात हैं। नायक सिंह ने अपनी याचिका में आरोप लगाया कि 12 नवंबर 2023 को चंडीगढ़ के पास मुल्लापुर में अपनी पत्नी और नवजात बेटे से मिलने गए थे। जब उन्हें पहली बार मुल्लापुर पुलिस स्टेशन के Punjab police sub inspector Paramjit Singh ने बुलाया, जहां उन्हें धमकी दी गई और डराया गया। पुलिस स्टेशन में की गई मारपीट। आगे देखिए साथियों, वाकई खबर ये वाकई इतनी गंभीर है कि रोना आता है और गुस्सा भी जरूर आता है कि जब पुलिस के द्वारा हमारे भारतीय सेना के जवान को इस तरह शर्मनाक हरकत की जाती है या उनके साथ मारपीटाई की जाती है, ऐसे पुलिस अधिकारी के ऊपर, ऐसे पुलिसकर्मी के ऊपर तो तुरंत कार्रवाई होकर के इसको सस्पेंड कर देना चाहिए। अगर इस तरह के एक दो बार सस्पेंड कर दिए जाएंगे तो इन अधिकारियों को, पुलिस वालों को समझ में आ जाएगा कि हमें भारतीय सेना के जवान के साथ इस तरह की हरकत नहीं करनी चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं पूरे इंडियन आर्मी की बात है भाई ये। देखिए, इसके बाद उन्हें चंडीगढ़ के सेक्टर 11 पुलिस स्टेशन जाने के लिए कहा गया, जहां उन्हें झूठे एनडीपीएस और आर्म्स एक्ट के मामलों की धमकी देकर खाली कागजात पर हस्ताक्षर करने के साथ-साथ दो बयान भी लिखने के लिए कहा गया। जबरदस्ती की गई उनके साथ। अपनी याचिका में सेक्टर 11 पुलिस स्टेशन के एसएचओ इंस्पेक्टर मलकीत सिंह और कांस्टेबल सुनील का नाम लेते हुए सेना के जवान ने कहा कि कुछ लोगों ने उन्हें पीटा भी है, उनकी पगड़ी उतार दी और उनके सारे कपड़े उतार दिए और उनका वीडियो भी बनाया। अरविंद सिंह ने अपनी याचिका में यह भी कहा कि उन्हें अपनी पत्नी से दूर रहने के लिए कहा गया था। आगे देखिए, वाकई बहुत शर्मनाक घटना है, बहुत शर्मनाक घटना है ये।
आगे देखिए, याचिका में यह भी कहा गया कि घटना को प्रकाश में लाने के लिए सैनिक द्वारा 16 नवंबर 2023 को एसएसपी चंडीगढ़ को दी गई शिकायत अनुरित रही। अपनी याचिका में नायक सिंह ने यह भी लिखा कि कमांडिंग ऑफिसर सीओ की डीजीपी से शिकायत को उसकी पुलिस स्टेशन में जांच के लिए भेज दिया गया था, जहां उनके साथ दुर्व्यवहार किया गया था। 15 जनवरी 2024 को एसएसपी चंडीगढ़ पुलिस को डीएसपी रैंक के एक अधिकारी को जांच सौंपने के उनके आवेदन के अनुत्तरित होने के बाद नाइक अरविंदर सिंह ने उच्च न्यायालय में एक याचिका दायर की थी और अब मामला जो है हाई कोर्ट में चल रहा है। अब पता लगेगा कि जब ये तारीख जो लगेगी उसका इंतजार रहेगा कि अब हमारे सेना के जवान के साथ जो इस तरह का बर्ताव किया गया है उस पर किस तरीके से जांच होगी, किस तरीके से सुनवाई होगी, क्या फैसला हमारे जवान के साथ आता है या मामले को अभी लंबा लटकाया जाता है। और फिर मैं एक बार अंत में यही कहूंगा, यदि आपको भी भारतीय सेना पे गर्व है, अपनी भारतीय सेना के ऊपर घमंड है, अपनी भारतीय सेना से प्यार है, तो इस मामले को ठंडा मत होने देना साथियों। वीडियो को इतना शेयर करना, इतना शेयर करना, क्योंकि हमारे भारतीय सेना के जवान की बात है और उसके सम्मान की बात है। जय हिंद, जय भारत।